झारखंड छब्बीस हज़ार सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा, जिसमें क्लास वन टू फाइव का एग्जाम संपन्न होने के बाद अब क्लास सिक्स टू एट का एग्जाम जारी है, जिसमें क्लास सिक्स टू एट का पेपर वन में हिंदी के साथ साथ बाकी जितने भी लैंग्वेज है अलग अलग दिनों में एग्जाम हो रही है और ये एग्जाम लगभग 29 जून तक होगा और 29 जून के बाद फिर पेपर वन को छोड़कर पेपर टू, पेपर थ्री और पेपर फोर का एग्जाम होने वाला है। इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट्स शामिल हो पाएंगे, परीक्षा कब से शुरू होगी और ADMIT CARD कब से जारी होगा और एग्जाम सेंटर में बदलाव होगा या नहीं, इन सभी इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है और आप इसका इंतजार भी कर रहे हैं। तो इसके लिए बहुत सारे कमेंट भी देखने को मिला कि सर PAPER 2, PAPER 3 और पेपर 4 का एग्जाम कब होगा। तो ये वीडियो हम इसीलिए आप लोगों के लिए लाए हैं। तो चलिए बता देते हैं कि आप लोग का एग्जाम कब से होने वाला है, क्या संभावित तिथि रहने वाला है। तो यदि आप झारखंड में शिक्षक भर्ती परीक्षा की किसी भी परीक्षा दे रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं और आने वाले दिनों में JTET परीक्षा से रिलेटेड किसी भी तरह की जानकारी आपको मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा। तो आप लोग इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और अपने अपने साथियों को रिक्वेस्ट रहेगा WhatsApp, Telegram किसी माध्यम से शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए डिटेल्स में बात करते हैं क्लास सिक्स टू एट का PAPER 2, 3, 4 का एग्जाम कब से शुरू होगी, ADMIT CARD कब से मिलेगा और एग्जाम सेंटर को लेकर क्या है अपडेट। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से झारखंड प्रारंभिक विद्यालय परिशिक्षित सहायक आचार्य यानी क्लास सिक्स टू एट का PAPER 2, PAPER 3 और पेपर 4 का एग्जाम कब होगा, कैसे होगा और ADMIT CARD कब से आएगा, एग्जाम सेंटर में बदलाव होगा या नहीं, तो चलिए तीनों आप जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को जानकारी शेयर करने से पहले बता दें, ये मेरा जो आप लोगों को जानकारी बता रहे हैं ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस मेरा खुद का अनुभव है, उसके आधार पर बता रहे हैं। बाकी आप लोगों का क्या राय है आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि एग्जाम कब तक होने की संभावना है, ADMIT CARD कब आएगा, आप लोग भी अपना कमेंट जरूर दीजिएगा। मेरा जो एक्सपीरियंस है, आधा अनुभव है, उस आधार पर आपको बता रहे हैं और इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कभी भी जो भी आप लोग अपडेट कराया है उस, उसी आधार पर जो है सारा चीज़ देखने को मिला है। तो उम्मीद है कि जो आप लोग अपडेट करने जा रहे हैं इसी आधार पर आप लोग अभी एग्जाम और एग्जाम ADMIT CARD से रिलेटेड जानकारी मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे आपको एक नोटिस दिखाएंगे। ये नोटिस आप लोग देखे होंगे, इसी महीने के 6 जून 2024 को रिलीज़ किया गया था, जिसमें क्लास वन टू फाइव का एग्जाम बारह छः दो हज़ार चौबीस से और क्लास सिक्स टू एट का एग्जाम तेईस छः दो हज़ार चौबीस से बताया गया था। जिसमें देखिए सेंटर देखिए रांची, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग एवं पूर्वी सिंहभूम स्थित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। और आप लोगों को बता दें कि क्लास वन टू फाइव का जिस तरह से बताया गया था डेट, उस हिसाब से एग्जाम संपन्न हो चुकी है और जो क्लास सिक्स टू एट है उसका एग्जाम जो है लिया, लिया जा रहा है और लगभग पेपर वन में जितने भी अलग-अलग भाषा का पेपर है ये लगभग 29 जून तक खत्म हो जाएगा। तो एक चीज़ आप लोग नोटिस देखे होंगे, एक और नोटिस आया था जिसमें, अ, क्लास सिक्स टू एट का जो ADMIT CARD आया था वो लगभग आप लोगों को बता दें कि एक हफ्ता पहले ADMIT CARD देखने को मिला था सभी स्टूडेंट का, ठीक है। अगर सिक्स टू एट में आप लोगों ने ADMIT CARD देखे होंगे तो एक हफ्ते पहले, यानी आपका जो PAPER 2 और PAPER 3 और PAPER 4 का एग्जाम होगा, इसके लिए आपको ADMIT CARD जो है लगभग 6 से 7 दिन पहले देखने को मिलेगा। लेकिन ADMIT CARD में क्या है, उसमें एग्जाम सेंटर के बारे में आपको पता चलेगा। एग्जाम, अ, ADMIT CARD जो है 3 दिन पहले आएगा और एग्जाम सिटी सेंटर यानी किस शहर में आपका एग्जाम होगा ये 6-7 दिन पहले आपको मिल जाएगा देखने को। और अभी जब हम वीडियो बना रहे हैं, आज है 27 जून और अभी तक इसका ADMIT CARD देखने को नहीं मिला है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है इस आधार पर आपको बता रहा है कि 29 जून को पहले एग्जाम खत्म हो जाएगा और देख, देखिएगा कि 29 जून या तो 30 जून, इन दोनों डेट में से जो है ADMIT CARD रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस हिसाब से आप लोगों का जो पहला एग्जाम होगा PAPER 2 और PAPER 3, इसको भी आप लोग जान लीजिए। आप लोग अभी पेपर का जो एग्जाम होगा वो PAPER 2 और PAPER 3 होगा और बाद में फिर आप लोग का PAPER 4 का एग्जाम होगा। तो PAPER 2 और 3 का जो ADMIT आएगा, ADMIT CARD आएगा वो लगभग मेरे ख्याल से 29 या 30 जून को आप लोग का आने की ज़्यादा संभावना है। और इसका एग्जाम देखिएगा आप लोग कि प-, इसका मैक्सिमम संभावित है कि 5 से 6 अप्रैल, अ, सॉरी, 5 से 6 जुलाई तक ये शुरू होने की संभावना रहेगा। ये मेरा निजी एक्सपीरियंस है, आपको बता रहे हैं, देख लीजिएगा। इस तरह से होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। 5 से 6 जून तक, अ, जुलाई तक, 5 से 6 जुलाई तक आप लोग एग्जाम शुरू होने की संभावना है। और 29 से 30 जून तक आप लोग को या तो 29 को शाम तक या तो 30 को आप लोग को ADMIT CARD देखने को मिलेगा PAPER 2 और 3 को लेकर। और PAPER 4 का फिर एग्जाम 2 और 3 खत्म होने के बाद PAPER 4 का आराम से एग्जाम लिया जाएगा बाद में। तो तमाम तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ इसी तरह से बने रहिएगा। ADMIT CARD के बारे में बता दिए, एग्जाम सिटी शहर आपको पहले 7 दिन पहले आएगा और ADMIT CARD 3 दिन पहले आएगा। और सबसे ज़रूरी कि ADMIT CARD में जो एग्जाम सेंटर था वो बदलेगा कि नहीं। तो देखिए, जो एग्जाम सिटी के बारे में अगर बात करें तो एग्जाम सिटी बदलेगा या नहीं ये थोड़ा कहना मुश्किल है, क्योंकि पिछले बार जो क्लास 1 टू 5 में एग्जाम हुआ था तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स का जो जिला दिया गया था सेम बाद में वही जिला दे दिया गया, अ, PAPER 2 और PAPER 3 में। तो हो सकता है कि आपको सेम जिला मिल जाए, लेकिन एग्जाम जो सेंटर है उसमें लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का जो है बदल, बदल दिया गया था। यानी अगर आपको सेम सिटी में दिया जा रहा है तो हो सकता है कि आपका एग्जाम सेंटर जो है बदल दिया जाता, जाएगा। तो ये हो सकता है कि एग्जाम सेंटर, लेकिन आपका सिटी बदलने का चांस बहुत कम है। बाकी देखते हैं, अगर ऐसा कुछ अपडेट होगा तो आप लोग को जानकारी मिल जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।